क्लास टेन का एक important topic introduction of cubic polynomials. इसके पहले मैंने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल पे वीडियो बनाया है और उसका प्लेलिस्ट का लिंक आई बटन में है, आप वहां से टोटल वीडियो को वॉच कर सकते हैं और सीख सकते हैं कि कैसे हम पॉलिनोमियल का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यह क्लास टेन में काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि सीबीएसई बोर्ड हो चाहे बिहार बोर्ड हो, दोनों बोर्ड में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में इसको पूछे जाते हैं। तो आप इसको पढ़िए और फिर आपको जो भी डाउट होगा वह कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर आपका समस्या का समाधान करूंगा। आज हम पढ़ने वाले हैं इंट्रोडक्शन ऑफ क्यूबिक पॉलिनोमियल्स। यह थोड़ा सा स्टैंडर्ड मैथ है, यानी एडवांस मैथ है। यह एनसीईआरटी में एग्जामिनेशन के व्यू से लिखा गया है कि नहीं है, लेकिन हम इसको पढ़ेंगे क्योंकि एडवांस मैथ है, आगे हमको यह बहुत काम देगा, यानी इसको आगे भी पढ़ने को हमको ज़रूरी पड़ता है। तो आइए हम देखते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ क्यूबिक पॉलिनोमियल्स। तो सबसे पहले हम बताएं कि जो भी कोई क्यूबिक पॉलिनोमियल्स होगा उसके थ्री जीरो होंगे, यानी क्यूबिक पॉलिनोमियल्स के कितने जीरो होंगे, थ्री जीरो होंगे। और उसका फॉर्म क्या होता है क्यूबिक पॉलिनोमियल का, a x cube plus b x square plus c x plus d equal to zero. यानी जब भी कोई क्यूबिक पॉलिनोमियल होगा तो a x cube plus b x square plus c x plus d equal to zero के फॉर्म में होगा। अब यहां से इसके जो जीरो होंगे, फर्स्ट जीरो को हम अल्फा लेट करते हैं, यानी अल्फा मानते हैं, सेकंड जीरो को बीटा एंड थर्ड जीरो को हम गामा मानते हैं। यानी फर्स्ट जीरो को अल्फा, सेकंड को बीटा और थर्ड को गामा हम मानते हैं। अब इसमें क्वेश्चन आते हैं कि सम ऑफ जीरो क्या है, प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या है, ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कुछ फार्मूला है जिसको हम लिख लेंगे ताकि भविष्य में हम उसको आसानी से सॉल्व कर सकें। पहला फार्मूला आता है इसमें alpha plus beta plus gamma equal to minus b by a. यानी फर्स्ट फार्मूला क्या है, alpha plus beta plus gamma equal to minus b by a. Second formula है alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha, ये हो जाएगा सी बाई ए। यानी alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha का वैल्यू क्या होगा, फार्मूला क्या होगा, सी बाई ए होगा। तीसरा होता है alpha into beta into gamma equal to minus d by a, यानी माइनस डी, ये जो डी आप देख रहे हैं वही डी का वैल्यू। तो alpha into beta into gamma equal to क्या होगा, माइनस डी बाई ए होगा। अब हम अगर तीन जीरो दिए हुए हैं, अगर थ्री जीरो दिया गया है तो हम क्यूबिक पॉलिनोमियल को कैसे निकालेंगे, यानी क्या उसका फॉर्मूला होगा। तो फॉर्मूला होगा क्यूबिक पॉलिनोमियल का, cubic polynomial निकालने का फॉर्मूला होगा x square minus alpha plus beta plus gamma into यहाँ एक्स क्यू होगा, एक्स क्यू क्योंकि क्यूबिक है तो x cube minus alpha plus beta plus gamma into x square plus alpha into beta, beta into gamma, gamma into alpha into x minus alpha into beta into gamma equal to zero. यानी फॉर्मूला हुआ x cube minus alpha plus beta plus gamma, और ये ब्रैकेट में रहेंगे, into x square plus alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha into x होगा, minus alpha into beta into gamma equal to zero. यानी इस पे हम वैल्यू रख देंगे, यानी ये सबका वैल्यू हम अगर इस इक्वेशन में रख दें तो हम cubic polynomial आसानी से निकाल सकते हैं। तो इस तरह से ये इंट्रोडक्शन हम जान गए कि cubic polynomial का इंट्रोडक्शन क्या है, मतलब कि कैसे हम जानते हैं कि cubic polynomial है, उसका फार्मूला क्या होगा और साथ में cubic polynomial हम लिखेंगे कैसे।